अभी डिस्कस कर लेंगे किसमें से क्या चॉइस कैसा रहेगा, ठीक है। चलिए सर अब देखिए, कहता है ऑन 31 मार्च 2022 the paid up capital Om limited का 36 लाख है। यानी सर ओम लिमिटेड जो है, ओम लिमिटेड का पेड अप कैपिटल मतलब पैसे मिले नहीं है, इतना पैसा मिलना चाहिए, दैट इज 36 लाख। समझ रहे हैं कितना है हमारा, 36 लाख। कंसिस्टिंग, ये जो 36 लाख रुपए है ना, वो कैसे बना है वो बता रहा है। बोल रहा है ये 36 लाख रुपए कंसिस्टिंग, इसमें दो बातें हैं 36 लाख में। 24 लाख के तो इक्विटी शेयर हैं, 24 लाख इक्विटी शेयर 10 रुपए एक, ये 24 लाख रुपए हैं, ठीक है। 24 लाख रुपए के इक्विटी शेयर हैं, सॉरी ये 240 है, ये नहीं सही है, तो 240 के जो इक्विटी शेयर हैं वो 10 वाले हैं, इसमें कंसिस्ट करता है। इसका मतलब सर इसके अंदर 2,40,000 इक्विटी शेयर हैं जिसकी एक की वैल्यू 10 रुपए है। मतलब सर 36 लाख के अगर हिसाब किताब बनाएं तो 24 लाख का तो पता चल गया, 24 लाख का तो पता चल गया। कहता है बाकी के क्या हैं, 16 लाख इक्विटी शेयर हैं, 16 लाख रुपए के, यानी सर मैं 16 लाख बोल दिए मैंने, 1,60,000 जिसकी भी फेस वैल्यू कितनी है 10, लेकिन उसमें से सिर्फ 7.5 दे रखे हैं। तो कहने का मतलब है सर 16 लाख यहां से ले लो, तो अगर 16 लाख निकाल लें कितने बनते हैं, एक साठ गुणा में दस, एक साठ गुणा में दस तो 16 लाख हो जाएगा। लेकिन कहता है इसका पेमेंट जो था ना 7.5 था, तो इसको गुना किससे करेंगे 7.5, तो ये आ गया हमारा 12 लाख। आप इन दोनों को जोड़ेंगे, अगर इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपका, तो पहले तो यहां से यहां तक लाइन का मतलब समझ लीजिए कि ये कहना क्या चाह रहा है। यहां से यहां तक कंप्लीट करा दिया भाई साहब, बताइए कोई डाउट? यहां से यहां तक बातें समझ में आई जो बताया, यानी 36 लाख रुपए के टोटल पैसे थे पेड अप, जिसमें से 24 लाख तो 10 वाले थे और 12 लाख साढ़े सात वाले थे, टोटल इतने का हो गया। कहता है कि it has 240 in security premium account, यानी इसके पास कुछ बैलेंसेस है, उस बैलेंसेस के बारे में डिस्कस कर रहा है। कहता है साहब सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा है हमारे पास, कितने रुपए के पैसे हैं, दो लाख चालीस हजार। कोई बात नहीं, 2 लाख रुपए प्रॉफिट एंड लॉस में भी है मेरे पास। मैंने कोई बात नहीं भाई साहब, 2 लाख आपके कहाँ है। आगे कहता है प्रॉफिट एंड लॉस के बाद सर 4 लाख रुपए जनरल रिजर्व में भी है। कोई बात नहीं सर, जनरल रिजर्व में आपके पास कितने हैं, 4 लाख। 5,20,000 कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व में भी है, सीआरआर में कितने हैं, 5,20,000। यहां तक पढ़ चुके हैं। कहता है जो हमारा 24 लाख का 12% पार्टली कन्वर्टेबल डिबेंचर था, यानी सर हमारे पास ना एक और नई चीज है, 24 लाख के, ध्यान दीजिएगा, कहता है कि हमारे पास कन्वर्टेबल 12% हमारे पास डिबेंचर भी है और जिसकी कीमत है 24 लाख रुपए। साहब 12% पार्टली कन्वर्टेबल, कन्वर्टेबल आपको समझ में आ रहा होगा कि डिबेंचर को हम शेयर्स में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। अभी पीछे ही सवाल किया है तो आपको समझ में आ जाएगा कि कन्वर्टेबल डिबेंचर भी होता है, करा था ना कन्वर्जन वाला टॉपिक, है ना। आगे कहता है जिसमें से 20% डिबेंचर होल्डर कन्वर्ट करवा लेते हैं equity share 10 rupees each fully paid up on June 2022 में। ओके सर, ये सारी की सारी जो डिटेल गिवन है ना, ये स्टार्ट 31 मार्च 22 में था और इसने जून 2022 के अंदर यानी कुछ समय के बाद इसने क्या करा, इस जो भी हमारे पास था इसमें से इक्विटी शेयर में कन्वर्ट करवा लिया। और कितने शेयर इक्विटी शेयर में कन्वर्ट कराया, मात्र इसका 20%, दैट इज कितना हो जाता है हमारा 20% निकालोगे तो 4,80,000 रुपए का इसने फ्रेश इक्विटी इशू कर दिया इनको। समझ पा रहे हो बात, ठीक है ना। आगे देखिए, आगे क्या कहता है, फर्स्ट अप्रैल 22 को the company decide convertible partly paid up equity share into fully paid up share. First April यानी इसी डेट के जस्ट अगले दिन। और ये कब हुआ है, ये, ये काम कब हुआ है, जून में। जून पहले आएगा या अप्रैल पहले आएगा?
अप्रैल आएगा। तो बोलता है फर्स्ट अप्रैल को कंपनी ने बोला कि भैया जो पार्टली पेड अप है ना उसको फुल्ली पेड अप कर दो बाय वे ऑफ बोनस। तो बोनस वे में से हम क्या कर सकते हैं, हम इसमें से ये पैसा, ये पैसा, ये पैसा, ये पैसा इस्तेमाल कर सकते हैं। बोनस को मैंने बोला था दो हो सकता है, एक पार्टली पेड अप को फुल्ली पेड अप बनाया जा सकता है और दूसरा सेकंड वन क्या हो सकता है हमारा, जहां पे हम पूरा का पूरा जो है वो फ्री बोनस दे दें, ठीक है ना। तो सर हमारे पास पार्टली पेड अप ध्यान से देखो तो ये है, यानी इसको फुल्ली पेड अप बनाना है। तो इसको फुल्ली पेड अप बनाने के लिए फंड कितना रिक्वायरमेंट होगा सर, इसको फुल्ली पेड अप बनाना चाहते हो तो आपको फंड कितना रिक्वायरमेंट होगा वो देख लेते हैं। फंड रिक्वायरमेंट होगा 2.5 एक शेयर और इनटू में एक साठ, दैट इज आपका 4 लाख रुपए की रिक्वायरमेंट होगा। 4 लाख रुपए कहां से ले, कहीं से भी ले सकते हो, आपके पास सारे मल्टीपल ऑप्शन अवेलेबल है। तो मैं ये एक काम करता हूं, ये वाला पैसा मैं इस्तेमाल कर लेता हूं इसके लिए, ये क्योंकि चार चार सीधा कर दिया मैंने, कोई बात नहीं, समझ में आई बात आपको। आगे कहता है by way of bonus and issue fully paid up bonus share to the holder fully paid same as share in the same ratio. बोलता है कि भैया fully paid up bonus share issue कर दो। और नीचे सवाल में बोला गया कि भैया कैलकुलेट करना है अमाउंट ऑफ बोनस, आपको ये नहीं बताना कि जर्नल एंट्री क्या है, आपको सिर्फ अमाउंट कैलकुलेट करके बताना है कि कितने अमाउंट का बोनस शेयर इशू किया जा सकता है। तो भैया जितना हमारे पास रिजर्व एंड सरप्लस, क्योंकि बोनस इशू कहां से होता है, बोनस इशू होता है जो हमारे पास फंड पड़ा हुआ है उसी से होगा, क्योंकि फ्री वाले हैं। बोनस इशू के लिए कोई फ्रेश इशू तो करते नहीं, तो जितना फंड में पैसा पड़ा होगा उतने अमाउंट का हम कर पाएंगे। तो हम देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं कितने पैसे हमारे पास फंड में पड़ा हुआ है। चलिए चेक करते हैं। सबसे पहले हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम में बैलेंस है, सिक्योरिटी प्रीमियम में दैट इज बैलेंस कितने का है, 2 लाख। उसके बाद पी एंड एल में भी बैलेंस है, कितने का पी एंड एल में बैलेंस है। उसके बाद सर जनरल रिजर्व में तो बचा नहीं, वो तो यूज हो गया। सीआरआर में है, कितने का है, 5 लाख। तो ये पैसे हैं जिसके लिए मैं बोनस इशू इशू करते हैं। कितने आ गए आपको, बस ये amount as a working note examiner को करके दिखाना था और इसमें आपको पूरे 6 नंबर मिल जाते हैं। सवाल आसान है, काम कुछ भी नहीं है, सिर्फ वर्किंग नोट है, लेकिन लॉजिक पूरा है इसमें। हर एक चीज को आपको बिल्कुल डिटेल में सोचना पड़ेगा कि ये स्टेप बाय स्टेप। तो पहले तो क्वेश्चंस पेपर ध्यान से पढ़ना है एग्जाम में, पहला जो आपको मैं सजेशन करूंगा, एक क्वेश्चंस आपका थोड़ा लेट हो जाए फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ध्यान से एक एक लाइन पढ़ के फिर करना है। तो ये पहला सवाल का हमारा आंसर डन है, और ऑल्दो मैंने ये आपको 10 ईयर के अंदर भी सवाल का आंसर डाला हुआ है, चेक कर सकते हो।
बहुत बच्चे बोल रहे थे सर पेपर करवा दीजिए, और मल्टीपल टाइम तक मेरे पास क्वेश्चंस आ रहे थे उसके डाउट में, तो मैंने कहा मैं पेपर कराऊंगा, लेकिन एक दिन में अगर मैं सारे के सारे क्वेश्चन करा दूं ना दस, तो क्वालिटी नहीं रहेगी वो, समझ रहे हो ना। अब मैं मान लो आज पहला क्वेश्चन करा देता हूँ, कल दूसरा करा दूंगा फाइनल अकाउंट का, वो छोटा है, फिर दूसरा तीसरा एक दिन करा दिया, दो दो क्वेश्चन करके आपका पूरा पेपर भी हो जाएगा, आप स्ट्रेस से हट जाओगे। तो इस टाइप के सवाल, बोनस शेयर कैलकुलेशन वाले सवाल और बोनस शेयर के कुछ डिफिकल्ट सवाल मैं आप सभी को जो मैंने कोर्स क्रिएट किया था उस कोर्स के अंदर मैं डाल दूंगा, और उस साथ के साथ उस कोर्स में इसके सॉल्यूशन भी डालूंगा, सो that आप परेशान ना हो कि वो सॉल्यूशन देख के आप समझ जाएं, ठीक है ना, क्लियर। चलिए अगले सवाल पे आए। यहां तक सभी बच्चों को क्लियर है? सभी स्टूडेंट को क्लियर है ये सवाल? क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। और as it is same question ना ऑनर्स में भी पूछा गया था। अगर मैं आपको ऑनर्स का भी लेके चलूं तो आपके लिए अच्छा होगा कि आप पेपर कंपेयर कर लेंगे। देखो एसओएल वाले बच्चों को दिक्कत ही नहीं है, पूछो क्यों सर, पहले पेपर रेगुलर का हो जाएगा तो उनको आइडिया लग जाएगा। सर ऐसा होता है क्या? बिल्कुल होता है, पिछली बार ऐसा ही हुआ था, सेम पेपर रेगुलर वाला उठा के दे दिया था उन्होंने। चलिए ये देखिए 2022 का कैलकुलेट अमाउंट ऑफ बोनस, पूरा क्वेश्चन सेम छह नंबर का। ये ऑनर्स का पेपर है, आप नहीं ये प्रोग्राम का है, ऑनर्स वाला नहीं खोला मैंने, तभी कौन सेम कैसा है। एक मिनट, सैम टू बाईस, अच्छा ये प्रोग्राम का ही पेपर ओपन किया हुआ है मैंने, प्रोग्राम में ही था, ऑनर्स का मेरे पास नहीं पड़ा हुआ। ऑनर्स का भी लगभग लगभग सेम आया था, मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, बच्चे तो चले गए ऑनर्स वाले। चलो एनीवेज ऑनर्स का भी डिस्कस कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम इसमें क्या? ऑनर्स में कॉर्पोरेट नहीं है, सेकंड सेमेस्टर वालों का था ना, तो पेपर के लिए मैं पेपर प्रैक्टिस के लिए कह रहा हूं। आपने टेन ईयर लिया होगा, टेन ईयर के लास्ट में आपके पीडीएफ क्वेश्चंस पेपर के साथ गिवन है, बाकी मैं क्वेश्चंस पेपर की पीडीएफ ऑलरेडी डाला हुआ है, ओल्ड लेक्चर में जाके देख सकते हो, और उसमें भी डिस्कस किया हुआ है। चलिए एनीवेज अगला सवाल करें। ए पार्ट डन हो गया छह नंबर का, बी पार्ट पे आ गए हैं। सवाल थे आसान लेकिन ट्रिकी होने की वजह से हो गया मुश्किल। अभी डिबेंचर का भी देख लेंगे क्वेश्चन। आ जाइए बी पार्ट।
और ये सारे पॉइंट्स आपको ऐसे नहीं कि नहीं कराए हुए, करा हुआ है। छह नंबर का ये भी सवाल है। बिल्कुल मैंने कितनी सारी चीजें निकाला, वहाँ दो प्लस दो प्लस दो था तो वो सभी का देखिएगा एग्जामिनर, यहाँ तीन प्लस तीन है, दो बातें इसमें निकालनी पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पे क्या कहता है सवाल में, कहता है आत्मा लिमिटेड डिसाइड रिडीम 2615% प्रेफरेंस शेयर, यानी हमारे पास 15% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, दैट इज 2600, और एक सौ रुपए का है, मतलब आपका अमाउंट के टर्म्स में बात करें तो 2,60,000 प्रेफरेंस शेयर है, और एट अ प्रीमियम 10% मतलब हमें सिक्योरिटी प्रीमियम भी देना पड़ेगा इस पे 10%, जो कि बनता है हमारा 26,000, दैट इज हमारे बनता है 2,86,000। इतने रुपए का इंतजाम करके प्रेफरेंस शेयर होल्डर को रिडीम करते टाइम पे देना, एक टेंटेटिव आइडिया ले लिया। कहता है इट हैज जनरल रिजर्व 4,62,000, और इसके पास जनरल रिजर्व में पहले से ही, जनरल रिजर्व में पहले से ही four lakh sixty two thousand rupees available है। सिक्योरिटी प्रीमियम 4,000 और सिक्योरिटी प्रीमियम में भी 4,000 अवेलेबल है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जब कभी भी प्रेफरेंस शेयर को रिडीम किया जाता है तो सी आर आर क्रिएट किया जाता है, उससे पहले तो कर ही नहीं सकते। यानी ये जो मैं पेपर करा रहा हूं ना, तो मेक श्योर हर बच्चे का रिवाइज हो चुका हो तो समझ में आएगा, क्योंकि क्वेश्चन सारे अलग-अलग चैप्टर के होंगे। अब यहाँ पूछोगे सर सी आर आर कैसे बनता है ये भी बता दो, तो वो चीजें पॉसिबल नहीं है। अब देखो पॉइंट क्या कहता है, इन्वेस्टमेंट है जिसका फेस वैल्यू 4 लाख है और 8 लाख रुपए का। इसका कहने का मतलब है सर एक इन्वेस्टमेंट है जो कि 4 लाख रुपए फेस वैल्यू है, लेकिन हमने खरीदा उसे 8 लाख का। तो इन्वेस्टमेंट हमने कितने का खरीदा सर, 8 लाख का खरीदा है। और इसका इन्वेस्टमेंट का वैल्यू जो था अगर मार्केट में आज के डेट में बेच दे तो कितने का बिकेगा, फेस वैल्यू के बराबर 4। ठीक है, कहता है 40% इन्वेस्टमेंट आर सोल्ड, 40% इन्वेस्टमेंट सोल्ड कर दिया, दैट इज आपका 40% इन्वेस्टमेंट सोल्ड कर दिया आपने। तो अगर कैलकुलेशन करें तो सोल्ड 40% इन्वेस्टमेंट, तो 40% इन्वेस्टमेंट जो होगा वो 8 लाख का 40% कितने हो गए, और 150% पे बेचा, 40% इन्वेस्टमेंट 150% पे बेचा। अब इन्वेस्टमेंट बेचा नहीं है मैंने, तो 40% अलग कर दिया। बेचेंगे हम ये वाला, क्योंकि फेस वैल्यू भी क्या होगा। हमने कोई सामान महँगा खरीद लिया तो बेचने जाओगे, मान लेते हैं कि आज की डेट पे ये किताब है, इसके ऊपर एमआरपी है एक सौ सत्तर रुपये, आपने इसको 200 में खरीद लिया। आप किसी से जब डील करोगे आधे रेट में तो क्या 200 पे डील करोगे या 170 पे डील करोगे? सीधी सी बात है ना, 170 पे आपने महँगा खरीदा भाई साहब, तो डील इस पे थोड़ी ना होगा बेचने पे, बेचने पे किस पे होगा? कॉस्ट प्राइस पे। तो आप अगर 40% की बात कर रहे हो बेचने की, तो 40% किसका? 4 लाख का। 4 लाख का 40% दैट इज कितने का हो गया? और एक साठ का सामान एक साठ में नहीं बेचा आपने, डेढ़ सौ परसेंट पे बेच दिया, दैट इज 150%। तो कितने का बेच दिया? और यहाँ ऑब्जर्व करोगे कि 3,20,000 का आपने खरीदा था और बेचा कितने का? 2,40,000 में। दैट इज आपको यहाँ पे 80,000 का क्या हो गया सर? समझे? क्लियर है बात? आपने एक इन्वेस्टमेंट 4 लाख की कीमत का 8 लाख में खरीदा, तो 40% बेचोगे तो वो आपका 8 लाख वाला इन्वेस्टमेंट 3.20 का बिकना चाहिए था, जबकि आपका वो तो बुक वैल्यू पे जाएगा भाई, तो वो 2.40 पे गया, तो लॉस हो गया 80,000 का। तो आप अगर यहाँ पे देखो आपके पास पैसा पैसा चिल्ला रहे थे, तो आपके 80,000 तो यहाँ पे कट ही गए, जो कि लॉस वाले पैसे कट गए यहाँ पे, समझ रहे हो बात? यहाँ पे 80,000 लॉस वाले पैसे कट गए। आगे क्या कहता है कंटिन्यू में क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कहता है if new equity share were issued 25% premium पे minimum general reserve requirement keep 20,000। कहता है भैया नए इक्विटी शेयर इशू करेंगे 2 लाख, नए इक्विटी शेयर इशू करेंगे, लेकिन ये नहीं बता रहे कितने नंबर होगा, लेकिन हाँ 25% के प्रीमियम पे होगा। और दूसरी बात जनरल रिजर्व में भी 2 लाख बचा लेना। ये लो भाई साहब, हम जनरल रिजर्व में भी से 2 लाख बचा लेंगे, तो अब तो हमारे पास जो फंड की कैपेबिलिटी बची वो कितनी बची, चार बासठ में से अगर ये निकाल दे तो 2 लाख आठ चला जाएगा, बारह आठ चार, दो लाख चौवन हजार कैलकुलेट करना, और 4,000 यहां है, इसको माइनस करो क्या बनता है। और सर ये सवाल ऐसा बोलोगे ना सर नहीं कराया, तो आप जाके देख लीजिए, कराया हुआ इक्वेशन मेथड लास्ट में कराया है। नहीं 80,000 है ना, गलत निकाल दिया मैंने, चार लाख ए वन एटी टू, एक बार मैं भी कर लेता हूं, माइनस अस्सी, वन एटी टू, और चार हजार वैसे सिक्योरिटी प्रीमियम में था, वन। आपको क्या पूछा गया, calculate minimum number of equity share दस रुपए का हो तो बताइए, और ये बताइए कि required amount transfer CRR, CRR में कितने पैसे ट्रांसफर करेंगे। तो एक बार हमें फ्रेश इशू का अंदाजा लग जाए तो उसके बाद बता देंगे बैलेंस सीआरआर में चला जाएगा। और वैसे भी सीआरआर में अगर आप ट्रांसफर करने की बात करोगे ना तो सिक्योरिटी प्रीमियम आपके छब्बीस हजार हैं और आठ चार हजार यहाँ पड़ा हुआ है, बैलेंस सीआरआर में आप ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। चलिए एक बार आ जाते हैं। इक्वेशन मेथड क्या कहता है, सिंपल सी बात हमने सीखा था कि नंबर ऑफ इक्विटी कैसे निकालोगे, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल प्लस उस पर अगर कोई सिक्योरिटी प्रीमियम है इज इक्वल टू जितने आपके पास रिजर्व है, reserve and surplus plus number new share, तो नए शेयर के लिए एन, और वो भी किस पे, दस परसेंट के प्रीमियम पे पच्चीस, तो एन बाय फोर हो गया अगर सॉल्व करते हैं पच्चीस परसेंट। इस इक्वेशन में आपको अमाउंट डिजिट फिल करना है, आपको नंबर ऑफ पता चल जाएगा सर। चलिए फिल करते हैं। आपका इन दोनों का जोड़ देखा जाए, प्रेफरेंस शेयर सिक्योरिटी प्रीमियम पहले ही मैंने कर लिया है दो लाख छियासी हजार, अल्टीमेटली जोड़ना ही था इसलिए मैं बना के ही चल रहा था पहले से। रिजर्व एंड सरप्लस हमारे पास पड़ा हुआ है एक लाख, क्योंकि बाकी तो इस्तेमाल हो गए हमारे पास, जो इस्तेमाल हो गए वो नहीं ले सकते ना यहाँ पे। प्लस हमें एक्स नहीं पता और प्लस एक्स बाय, अब एक्स की वैल्यू आप सॉल्व कर लीजिए, माइनस कर देंगे इधर। चलिए एक स्टेप और बढ़ा देते हैं, 286 minus 186 is equal to four five x divided by, तो यहां पे एक लाख बचेगा, तो यहां x की वैल्यू क्या आ जाएगा, अस्सी हजार। अस्सी हजार that is number of equity share, that is that can आप इशू करना पड़ेगा। तो बड़ी सीधी सी बात है, आपको नंबर ऑफ इक्विटी शेयर पहले आंसर मिल गया। दूसरा बोला गया कि भाई साहब आप बता दीजिए कि कितना सीआरआर बनेगा, तो आपको ऑब्वियस सी बात है, आपको पता है कि दो लाख साठ हजार का रिडम्पशन करना है और दो लाख साठ हजार का रिडम्पशन करने में अस्सी हजार का आप क्या बनाने जा रहे हो, इक्विटी शेयर। अस्सी हजार का क्या ले रहे हो, इक्विटी शेयर। तो दो साठ माइनस अस्सी, यानी एक लाख अस्सी हजार का यू हैव टू क्रिएट, और हमारे पास ऑलरेडी 182 पड़ा हुआ है रिजर्व में, ठीक है ना। समझ में आई बात आपको? कौन सा पॉइंट? सीआरआर क्या होता है हमारा? फेस वैल्यू के बराबर सीआरआर बनता है, माइनस में अगर फ्रेश इशू है तो उसको करके बैलेंस का बनता है। तो हमारा फेस वैल्यू कितना था हमें जो सीआरआर के लिए चाहिए था 260, उसमें से अस्सी हजार के तो फ्रेश इशू ही कर दिए, अस्सी हजार था ना, अस्सी हजार ये अमाउंट निकल के आया है। नंबर की अगर बात पूछी थी ना तो नंबर निकालेंगे अस्सी हजार डिवाइडेड बाय टेन, दैट इज आठ हजार आ जाएगा। प्रीमियम नहीं इंक्लूड करना इसमें, ठीक है। तो अस्सी हजार, तो एक लाख अस्सी हजार का we need to create CRR. इसके कैलकुलेशन को और डीपली ले जाओ ना तो देखो एक अस्सी का तो बन गया सीआरआर, ठीक है। अब हमें पेमेंट कितना करना है, दो छियासी, दो छियासी में अस्सी हजार का तो हो गया फ्रेश इशू, और टोटल कितने हो गए? अब अगर हम देखें यहां पे तो दो हजार यहां पड़ा हुआ है, दो हजार और चार हजार यहां। सिक्योरिटी प्रीमियम में कितने बैलेंस है, और फ्रेश इशू पे भी हमारा आया होगा कुछ ना कुछ। अस्सी हजार पे कितने परसेंट आया होगा आपका, पच्चीस परसेंट ना, दैट इज बीस हजार। तो आप चेक करोगे सिक्योरिटी प्रीमियम का पेमेंट भी करने के लिए छब्बीस हजार बच गया। इक्वेशन मेथड क्या बताता है कि ले दे के बराबर हो जाए, आपके पास ऐसा ना हो कि आप शेयर ज्यादा इशू कर दो प्रीमियम का पैसा खूब सारा आ जाता है, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। कई बार ये इक्वेशन मेथड लगता भी है और कई बार नहीं भी लगता। आपके किताब में के क्वेश्चन में दिया हुआ है कि कई बार लग रहा है, कई बार नहीं लग रहा। बताइए समझ में आया सर? अस्सी हजार माइनस क्यों किया जीआर से? क्योंकि हमारे पास जनरल रिजर्व ही है, लॉस जो होगा वो प्रॉफिट एंड लॉस से माइनस होगा, जनरल रिजर्व है तो यहीं से माइनस करना होगा। इसमें कुछ भी जनरल एंट्री नहीं पूछा था, जस्ट एक कैलकुलेशन पूछा था जो कर दिया। तीन प्लस तीन, तीन नंबर का ये और तीन नंबर का ये, छह नंबर, ठीक है। एक और सवाल ले लें। सी पार्ट जो है ना वो एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान का, ये भी बेहद आसान क्वेश्चन है, लेकिन मैंने अभी टॉपिक नहीं कराया ये वाला, जो कि मैं कल कर दूंगा रिकॉर्ड, या जैसे भी होता है मैं जल्दी करके दे दूंगा, और एक बार टॉपिक हो जाए फिर मैं बोल सकता हूं ना ये ऐसे होगा, तब आपको समझ में आएगा। इसके और में जो क्वेश्चन आया था वो कर लेते हैं साहब। और का क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन दिया धमाकेदार बीस नंबर का, कि भैया बीस नंबर में एक ही क्वेश्चन ले जाओ, पूरे नंबर ले जाने हैं तो। हम आज क्वेश्चन नंबर वन पूरा कंप्लीट कर लेंगे, टू थ्री कल कर लेंगे। अरे ओहो ये क्या हुआ, अच्छा ये पूरी स्क्रीनशॉट आ गई। अबे यार
Sir buyback हो
बाय बैक रिकॉर्डिंग लेक्चर में डाल दिया है, मैं करवा दूंगा बाय बैक तो आधे घंटे का है, मैं बाय बैक वाला इसके अंदर बता दूंगा। इसमें से जो जो कराया वो पॉइंट कवर कर लेंगे। हालांकि बेसिकली देखो एग्जामिनर का जो स्टाइल है, कहता है कि भैया चार नंबर, चार नंबर, आठ नंबर, चार नंबर, यानी पहला सवाल कितने का है, दूसरा सवाल जो पूछा गया वो चार प्लस आठ, और तीसरा सवाल जो पूछा गया वो चार। ऐसे कुछ ये बीस नंबर बनाए होंगे, ठीक है। जो जितना बड़ा सवाल होगा, जितना काम मेहनत होगा वो कहता है required pass necessary journal entry relating to part A का अलग करके दिखाइए, बी का अलग करके दिखाइए, सी का अलग करके दिखाइए। देखिए बोनस शेयर का क्वेश्चन मेरे सामने आया, मुझे तो याद है, मैं जर्नल एंट्री कर देता हूं ताकि बाद में रिकॉर्ड ना करना पड़े। बाकी जिन बच्चों को क्लियर हो रहा होगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जिनको नहीं हो रहा होगा वो समझ लेंगे। कहता है to buy back eight lakh equity share और फिफ्टी रुपीज का एक, आठ लाख इक्विटी शेयर पचास का, for the purpose of forty percent investment were realise market price एक सौ पच्चीस, forty percent market price which was one twenty five percent of the face value, face value का वन ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो सर यहां पे इन्वेस्टमेंट ढूंढना पड़ेगा कितना है इन्वेस्टमेंट, नहीं फेस वैल्यू कितना है, forty percent of general investment. ये इन्वेस्टमेंट जनरल नहीं है, जनरल ये तो डिबेंचर वाला है, जनरल इन्वेस्टमेंट दिख जाएगा आपको कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं, कहीं है, ये रहा, नहीं ये भी ऑन डिबेंचर है, ये रहा, ये रहा। सोलह सौ लाख, आप लाख वगैरह को छोड़िए, सोलह सौ मान लीजिए, और आठ सौ फेस वैल्यू, यानी आपने खरीदा सोलह सौ का और फेस वैल्यू उसकी कितनी है आठ सौ। कहता है इसका चालीस परसेंट जनरल रियलाइज कर दिया at market price which was one twenty five percent.
फेस वैल्यू, जो कि फेस वैल्यू का था, ठीक है। तो सेम जब अभी पीछे सवाल गया था सेम वैसे ही कर लेंगे। तो अगर मैं इन्वेस्टमेंट सोल्ड करूँ तो मेरा सोलह सौ का फोर्टी परसेंट अगर मैं बेच दूँगा तो कितने बनेंगे, दैट इज छह सौ चालीस रुपए। और आपने फेस वैल्यू से ज्यादा पे बेच दिया, आपका आठ सौ का था उसको बेचा आपने एक सौ पच्चीस परसेंट पे था, आठ सौ इंटू में फोर्टी परसेंट निकालोगे, और इसको भी आपने बेच दिया कितने पे, एक सौ पच्चीस परसेंट पे, दैट इज वैल्यू आ गई निकल के चार सौ का। दैट इज आपका यहाँ पे नुकसान अगेन हो जाता है। और ये लॉस भी ऑल्सो सेटअप कहाँ से हो जाएगा, इनके पास जो भी रिजर्व वगैरह पड़ा होगा उससे सेटअप हो जाएगा। बाय बैक करते हैं, आठ लाख इक्विटी शेयर पचास रुपए का एक बाय बैक करना है, तो बाय बैक में भी हमें सीआरआर बनाना मैंडेटरी होता है, जितना फेस वैल्यू है उतने का सीआरआर बनाना पड़ता है। Like redemption of preference share समझ लो इसे, और कुछ नथिंग चेंज ज्यादा नहीं है। तो हमें आठ लाख इक्विटी शेयर पचास रुपए का एक, जब हमें चेक करना पड़ेगा भाई साहब जो इक्विटी शेयर है वो दस रुपए का है, तो आठ लाख के हिसाब से हमें आठ लाख और दस रुपए का एक है, तो यानी अस्सी लाख रुपए का सीआरआर क्रिएट करना होगा। उसके लिए हम इंतजाम कर लेते हैं कहाँ कहाँ पे अस्सी लाख पड़ा हुआ है। तो देखो डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व तो नहीं काम आएगा, ये भी काम नहीं आएगा, ये भी काम नहीं आएगा, ये भी नहीं। कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व सीआरआर पहले से कितना के बना हुआ है, तो पहले से बना हुआ है सीआरआर, ये तो बोनस के लिए हमें फ्रेश बनाना पड़ेगा। सर सिक्योरिटी प्रीमियम में कितना पड़ा हुआ है, छह सौ, यहां से ले लेते हैं अस्सी लाख, छह सौ बीस लाख है, अस्सी लाख है। तो एंट्री क्या करेंगे, सिक्योरिटी प्रीमियम टू अस्सी लाख। सर अस्सी लाख समझ में आया, फेस वैल्यू का बनाते हैं, हमें आठ लाख रिडीम करने हैं और दस रुपए का एक है तो अस्सी लाख। ठीक है, आप कुछ भी यूज कर सकते हैं यहाँ पे, आप चाहें तो यूज कर लीजिए क्या जनरल रिजर्व, आप चाहिए प्रॉफिट एंड लॉस यूज कर लीजिए। क्लियर है। अगली एंट्री क्या होगा, हमें buy back bank account create करना होता है। तो कितने शेयर है sir, equity share capital debit करिए, मैं थोड़ा शॉर्ट में लेके चल रहा हूं डेबिट। सर कितने हैं हमारे, आठ इंटू में पचास, तो कितने हो गए, वैसे तो फेस वैल्यू लिखेंगे हम, कितने, अस्सी लाख। सिक्योरिटी प्रीमियम हम ज्यादा एक्स्ट्रा देने वाले हैं डेबिट करके। सर सिक्योरिटी प्रीमियम कितना दोगे, आठ लाख इंटू में चालीस रुपए एक्स्ट्रा दे रहे हो तो सिक्योरिटी प्रीमियम होगा आठ चौक बत्तीस लाख, ज्यादा होना चाहिए वैसे, आठ लाख इंटू चार, एक करोड़ बीस लाख, नहीं तीन करोड़ बीस लाख, तीन सौ बीस लाख, ठीक है। और to equity share holder that is चार सौ लाख रुपए देने हैं। ये मैंने ओल्ड लेक्चर में करा रखा है तो वो मिल जाएगा, बाकी मैं फ्रेश भी करा दूं। अब पेमेंट कर दो, किसको कर दो सर? इक्विटी शेयर होल्डर, और पेमेंट किससे कर दोगे? बैंक से। चेक कर लीजिए बैंक में क्या हमारे पास चार सौ लाख रुपए है, बहुत पैसा बैंक में पड़ा हुआ है। अगर नहीं पड़ा होता तो रिजर्व बीइंग वही रहेगा जो हम पहले लिखते थे, अमाउंट ड्यू पेड, और लास्ट में एक एसपी और टू एसपी कर देंगे। हालाँकि यहाँ पे एक ना बाय बैक बैंक अकाउंट भी क्रिएट करना मैंडेटरी होता है, मैंने थोड़ा शॉर्ट में ले लिया, कोई बात नहीं। आप जर्नल एंट्री में देख सकते हो, एक एंट्री हम करते हैं, बैंक को हम क्रेडिट कर देते हैं और बाय बैक बैंक को डेबिट कर देते हैं, वहाँ पैसे हम चार सौ लाख इकट्ठा कर देते हैं, वो मैंने छोड़ दिया यहाँ पे। तीन सौ बीस, तीन सौ बीस है भी हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम तीन सौ बीस, हाँ पड़ा हुआ है, बहुत पैसा था, हो गया। फर्स्ट पार्ट कंप्लीट, चार नंबर। क्या सेम है? बिल्कुल रिडेम्पशन, इसलिए मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा, आधे एक घंटे का चैप्टर है वो, बस उसके अंदर एक मिनिमम नंबर ऑफ बायबैक निकालना पड़ता है, वो कैलकुलेशन है, ठीक है, क्लियर। आ जाइए दूसरा कहता है रिडीम कर लो sir preference share at a premium दस परसेंट पे। सर अब प्रेफरेंस शेयर रिडीम करना है दस परसेंट पे, और प्रेफरेंस शेयर है कितना हमारे पास? चार सौ लाख, यानी चार सौ लाख का है। ईएस क्लास का क्या कह रहे हैं सर रिकॉर्डेड? हाँ बिल्कुल सारी रिकॉर्डेड मिलेगी। अच्छा याद दिलाया, मैंने रिकॉर्ड किया भी कि नहीं किया देख लेते हैं। हाँ रिकॉर्ड चल रही है, सारी रिकॉर्डेड मिल जाएगी, चिंता मत करिए इसकी, ठीक है। बी पार्ट में रिडीम करना है तो आप सिंपल सी बात है, ये सवाल तो आपको क्लियर समझ में आ रहा होगा कि चार सौ लाख के शेयर रिडीम करने हैं, वो भी कितने परसेंट, दस परसेंट के प्रीमियम पे। तो पहले सीआरआर क्रिएट कर लोगे क्योंकि फ्रेश इशू हो नहीं रहा। सीआरआर कितना क्रिएट कर लोगे इस सवाल में, मैं कर देता हूं। पहले सीआरआर क्रिएट कर लें, किससे सर? आपके पास चार सौ लाख का सीआरआर चाहिए, तो चार सौ लाख का सीआरआर बनाने के लिए सिक्योरिटी प्रीमियम तो हमने निकाल ही लिए, कितने निकाल लिए? तीन सौ बीस यहां निकाल लिए, और नहीं सॉरी तीन सौ बीस यहां निकाल लिए, अस्सी यहां, चार सौ लाख निकाल लिए, कितने बचे हुए इसमें सिक्योरिटी प्रीमियम में? दो सौ बीस। छोड़ो इसको हटा दो, अब हम ये ले लेते हैं छह सौ अस्सी ले लेते हैं, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि भैया वही लेना है, छह सौ अस्सी में से निकाल लेते हैं। किससे निकाल रहे पैसे? जनरल रिजर्व से। सिक्योरिटी प्रीमियम भी लिया जाता लेकिन काफी कैलकुलेटिव हो जाता। तो हम एंट्री कर देंगे क्या, general reserve to C R R, सीधा चार सौ लाख, ये लाख में डिजिट है, अब इसके बाद बुला लो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, तो कितने परसेंट प्रेफरेंस शेयर होल्डर था? दस परसेंट। आ जाओ भाई, दस परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल चार सौ लाख, सिक्योरिटी प्रीमियम देंगे कितना? चालीस, और टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर चार सौ चालीस। पेपर मुश्किल नहीं था, लेकिन बिल्कुल पैटर्न चेंज था, ये मैं बोलूँगा। अब क्या होगा, preference share holder to bank चार सौ चालीस, जबकि इससे काफी मुश्किल मुश्किल सवाल किए हुए हैं आपने। और एक सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ कर दो, सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा था ही, और टू सिक्योरिटी प्रीमियम कितने, चालीस लाख, खत्म। आप यहाँ पे बैलेंस शीट बनाने को बोला जाता है, एक ये एंट्री करनी है इन्वेस्टमेंट सोल्ड करने की, जो कि किसमें बोला गया है, पहले वाली एंट्री में, जो कि बायबैक को थोड़ा मुश्किल बनाने की कोशिश करी, तो इन्वेस्टमेंट सोल्ड करने की एंट्री मैंने करी नहीं, तो इन्वेस्टमेंट सोल्ड करने की एंट्री कर देते हैं। बैंक में पैसा आया, प्रॉफिट एंड लॉस, और टू इन्वेस्टमेंट चला गया। सर इन्वेस्टमेंट कितने का चला गया हमारा? नहीं, छह सौ चालीस का। और बैंक में कितना पैसा आया हमारे पास? चार सौ, और दो सौ चालीस का नुकसान। ये एंट्री ये भी बहुत बार कर चुके हैं, समझ रहे हो। अगले पॉइंट पे आ जाए, ये तो लास्ट क्लास में ही करा था हमने, एकदम फ्रेश क्वेश्चन है, ये तो याद होगा। Cancel investment on debenture and redeem debenture at premium five percent. जो हमारा ऑन डिबेंचर है ये रहा, यानी एज ए इन्वेस्टमेंट रख रखा है ऑन डिबेंचर को हमने, उसको कैंसिल कर दो तो कैंसिल कर देंगे इसको। इसके आगे लिखा हुआ है एक लाख बत्तीस हजार, जिसको एक सौ बीस लाख, सौ रुपए का एक था ना, ये डिबेंचर कितने का है, सौ का एक है, तो एक लाख बत्तीस यानी एक करोड़ बत्तीस लाख, यानी एक सौ बत्तीस लाख रुपए का सामान हमने लिया था कितने में, एक सौ बीस लाख में। तो आप समझ सकते हैं कि सस्ते में खरीदा और, और ओपन मार्केट से सस्ते में ही खरीदा जाता है। खरीद पहले चुके हो, आपको बस कैंसिल वाली एंट्री करनी है। समझे कितना आसान हो गया काम। Debenture redemption reserve investment realise बीस percent more than the face value, ध्यान रखिएगा debenture redemption investment face value ये है, इससे ज्यादा बीस परसेंट ऊपर बिक गया, लेकिन फिर भी नुकसान ही है सर, बहत्तर का ही बिका, लेकिन था तो कितने का था, कितने का ये अस्सी का था ना। Later the company issue three fully paid up equity share ten rupees each by way of यानी बोनस भी डाल दिया। तो आप बोलते हो ना सर हम कौन सा चैप्टर छोड़ दें, क्वेश्चन ये आता है मेरे पास, सर कौन सा चैप्टर छोड़ दें? तो आप देखिए ये क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो कौन से चैप्टर से क्वेश्चन नहीं पूछा गया। बाय बैक से आ गया, बोनस शेयर दे दिया, डिबेंचर दे दिया, प्रेफरेंस शेयर दे दिया, छोड़ा क्या इसने? और उससे पहले वाले ऑप्शन में जाओगे इसॉप आ गया, सब तो पूछ ही लिया, तो कोई भी चैप्टर छोड़ तो सकते नहीं। बस हाँ, एक जो चैप्टर ट्वेल्थ वाला शेयर कैपिटल था वो नहीं पूछा जा रहा काफी टाइम से, इस बार शायद पंद्रह नंबर का दे दे, वैसे ऐसा नहीं है कि पूछा नहीं जाता, जाता है। तो हम पहले यहाँ तक रिडम्पशन है, later the company issue three fully paid up equity share ten rupees by bonus every five share held, the company desire to have minimum reduction of the free reserve. Company चाहती है कि हमारा फ्री रिजर्व कम से कम इस्तेमाल हो, कोई बात नहीं, हम फ्री रिजर्व को कम से कम इस्तेमाल करेंगे, बाकी सिक्योरिटी प्रीमियम वगैरह सब कुछ इस्तेमाल कर लेंगे। तो आइए सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम डिबेंचर को कैंसिल कर देते हैं, फिर हम क्या करेंगे, पेमेंट कर देंगे। पेमेंट तो नहीं करना, सिर्फ कैंसिल करना है। तो देखो सवाल कितना आसान हो गया, सिर्फ कैंसिल करना है। आपको लग रहा होगा कि सर इतना मुश्किल हो गया। तो हमारे पास ओन डिबेंचर कैंसिल करना है, कितने परसेंट था डिबेंचर, टेन परसेंट। तो टेन परसेंट डिबेंचर कितने का था सर? आप देखिए टेन परसेंट डिबेंचर ऑन एक सौ बीस का, अकाउंट डेबिट एक सौ बीस लाख, और आपने खरीदा कितने का था, और आपका जो नहीं एक सौ बीस का नहीं था, एक सौ बत्तीस का था, क्योंकि फेस वैल्यू लेना है ना सर। कुछ बच्चों को समझ में नहीं आ रहा होगा। देखिए यहाँ पे जो दे रखा है ना, मैं मिटा देता हूँ अगेन, मैं सबको साफ साफ कर देता हूँ ताकि दोबारा मैं समझा पाऊँ। कहता है यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट है हमारा ऑन डिबेंचर के अंदर, उसकी फेस वैल्यू कीमत कितनी है, एक सौ बत्तीस, दो जीरो लगा दो तो एक सौ बत्तीस लाख हो जाएगा, तो एक सौ बत्तीस का है। लेकिन आपने उसको जो खरीदा था ना, डिबेंचर होल्डर को पागल बना के एक सौ बीस का खरीद लिया था, तो आपका जो डिबेंचर कम होगा, एक सौ बत्तीस का फेस वैल्यू कम होगा, और टू आपका ऑन डिबेंचर होगा। क्या होगा आपका ऑन डिबेंचर, ऑन डिबेंचर कितने का, एक सौ बीस का कम हो गया, तो बाकी का फायदा गेन ऑन कैंसलेशन कितने, और सर इस गेन को भी कहां भेज देंगे, Gain on cancellation to capital reserve, to capital reserve. याद है या भूल गए? कल ही कराया ये तो। ये कितना आ गया, आठ। चलिए जी कैंसिल हो गया, बारह होगा, आपने आठ बताया, मैंने आठ लिख दिया, अट्ठाईस, बारह होगा भाई, बारह होगा। चलिए बीइंग वगैरह वही रहेगा जो था। एक पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं रिडम्पशन। अब कहता है कि इन्वेस्टमेंट बेच दिया मैंने, रियलाइज कर दिया 20% मोर, हमारा इन्वेस्टमेंट बेच दिया तो बैंक में पैसा आएगा। और साठ का था, देखो कितने का था हमारा इन्वेस्टमेंट, कहता है फेस वैल्यू का। अब ध्यान देना, कहता है कि इन्वेस्टमेंट जो था उसे 20% मोर बेच दिया फेस वैल्यू, और फेस वैल्यू से इन्वेस्टमेंट का ये रहा साठ का लाख का 20% ज्यादा निकालोगे तो छह और छह बारह लाख, यानी बहत्तर हजार, यानी कितने का बिक गया ये बहत्तर। इसने जनरल इन्वेस्टमेंट नहीं बिका, कहता है रिडम्पशन रिजर्व इन्वेस्टमेंट रियलाइज किया है। जनरल रिजर्व वाला तो पहले ही बेच चुके हैं, अब तो हमारे पास है भी नहीं, कुछ पार्ट तो वहां से बेच चुके हैं। तो भाई साहब यहाँ पे आपका बहत्तर लाख रुपए आए, लेकिन आपके इन्वेस्टमेंट जो चले गए ना, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, वैसे पूरा लिखना था, वो कितने का चले गया इन्वेस्टमेंट, अस्सी लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट था। तो यहां पे भी आपने लॉस कर लिया, यहां पे भी लॉस कर लिया, कितने का, हाँ टू नहीं आएगा, डेबिट आएगा, समझे। अब फ्रेश इशू करना है रिजर्व को कम से कम इस्तेमाल करके। तो हमारे पास पैसा कितना पड़ा हुआ है ये देखेंगे। सबसे पहले पैसे की कैलकुलेशन कर लेते हैं, लॉस देख लेते हैं। बड़ी जगह लॉस हो गया, एक लॉस यहाँ पे हुआ कितने, आठ लाख, ये निकल गया। एक लॉस और भी किया था हमने, और सिक्योरिटी प्रीमियम यूज हो गया हमारा। यहाँ सीआरआर में जनरल रिजर्व यूज हो गया, जो यूज हो चुका है उसको लिख लेते हैं। जनरल रिजर्व कितना यूज हो चुका है, चार सौ लाख। सिक्योरिटी प्रीमियम यहाँ पे कितना यूज हो सकता है, हो चुका है, चालीस लाख। पीछे भी हमारा लॉस कितना हो चुका था, दो सौ चालीस, प्लस में दो सौ चालीस। इसके बाद हमारा और क्या है सर, और क्या है, यहाँ भी हमने सीआरआर में कितने कर दिए थे, अस्सी लाख सिक्योरिटी प्रीमियम से, तो प्लस अस्सी लाख कहाँ से यूज़ किया, सिक्योरिटी प्रीमियम से। और आ जाइए सर, और आ जाइए, और आ जाइए, और आ जाइए। Security premium to security premium में राइट ऑफ किया था कितने, तीन सौ बीस प्लस तीन सौ बीस, ये तो सब यूज़ कर चुके हैं हम। तो अब हमारे पास फंड में क्या अवेलेबल है ये देख लेते हैं। बोला मिनिमम यूज़ करके आपको चलना है और जर्नल एंट्री करना है। हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम कितना यूज़ हो चुका है, चलिए सर सिक्योरिटी प्रीमियम कितना यूज़ हो चुका है अगर आप बताएं तो मुझे।
चालीस अस्सी और तीन सौ बीस, चार सौ चालीस लाख का सिक्योरिटी प्रीमियम यूज हो चुका है हमारा। यहाँ से 440 लाख माइनस कर दीजिए कितने में से सर, 620 लाख में से। तो अभी भी आपके पास बैलेंस अवेलेबल है यहाँ पे जो यूज़ कर सकते हैं। 440 माइनस 620 दैट इज 180। इसे सबसे पहले यूज़ करना है, ठीक है। जनरल रिजर्व से आपने इस्तेमाल कर लिया था, जनरल रिजर्व से कितना इस्तेमाल कर लिया था सर आपने, 400 लाख। कितने इस्तेमाल किए थे जनरल रिजर्व से, देखो 400 लाख इस्तेमाल किए थे। तो यहाँ भी आपके पास कितना था, 680 में से 400 लाख इस्तेमाल कर चुके हो, यानी 280 यहाँ अवेलेबल है। प्रॉफिट एंड लॉस, हाँ 620 है, 80 दिख रहा है मुझे तो। स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस 240 अवेलेबल था, इसमें से भी इस्तेमाल करा। कहाँ कहाँ सारा इन्वेस्टमेंट 240 यहाँ इस्तेमाल कर लिया, यहीं पे आ जाते हैं। कहाँ कहाँ इस्तेमाल करा, 240 और 8, 248, तो माइनस 248, ये तो हो ही नहीं सकता 248 क्योंकि 240 ही है। तो सर 240 यहीं से यूज हुआ और 8 रुपए आपको यहाँ से यूज करना पड़ेगा। दैट इज आप कितना यूज करोगे, 8 रुपए करोगे तो ये बच गया 272। यानी जो ये एंट्री करा ना स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस 240 से हो ही नहीं सकता, ये अगले वाला नहीं हो सकता, वहां जनरल रिजर्व के मिक्सर करना पड़ेगा आपको, समझ रहे हो बात। आगे बात करते हैं sir capital redemption reserve, CRR में कितना पैसा पड़ा हुआ है सर, सीआरआर में आपके पास पैसा पड़ा हुआ है 80 लाख। अब प्लांट रिवोल्यूशन ये तो किसी काम का नहीं है, डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व ये भी किसी काम का नहीं है, तो डीआरआर है। हाँ डीआरआर को भी हम क्या करेंगे, जीआर में भेज देंगे अगर हमने डिबेंचर को रिडीम कर दिया है तो। तो डिबेंचर हमारे कितने थे सर, 400 लाख के, और यहाँ डिबेंचर इन्वेस्टमेंट कितने, 800, 1600, नहीं कितने का था डिबेंचर हमारा इन्वेस्टमेंट ऑन डिबेंचर 32, 132 का ही था। तो हम डीआरआर को जीआर में अभी नहीं भेज रहे पैसा जब तक पूरा का पूरा रिडीम ना हो जाए। अब हमारे पास इक्विटी शेयर की अगर कैलकुलेशन करें तो कितने इक्विटी शेयर है हमारे पास सर, इक्विटी शेयर हमारे पास है 1200, दैट इज आपका 120 लाख का। कहता है later the company issue 3 fully paid up equity share by way of bonus 5, यानी देखा जाए तो आपके पास 120 है यानी 1200 है डिवाइडेड बाय 5 इंटू में 3, 5 के बदले 3 दिए जाएंगे तो कितने हो जाते हैं, 12, 180 होंगे, 72 होंगे, 720, यानी 720 लाख रुपए की आपको सीआरआर बनाने की जरूरत है। आपके पास 720 लाख सीआरआर बनाना है, जबकि आपके पास सीआरआर बनाने के लिए एक पैसा ये अवेलेबल है, एक पैसा ये अवेलेबल है और एक पैसा ये अवेलेबल है। क्या 720 हो रहा है?
और चाहिए 720। तो फाइनली हमें एक एंट्री क्या करना पड़ेगा, इसको ट्रांसफर करना पड़ेगा। इस एंट्री को कहाँ ट्रांसफर करना पड़ेगा, नहीं डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व, हाँ इसे जीआर में करना पड़ेगा। कितने हैं, 102, तो 634 बनते हैं। हमें रिक्वायरमेंट कितने हैं, 720। और कहाँ से पैसे आएंगे भाई, और पैसे कहाँ से आएंगे? नहीं इन्वेस्टमेंट सेल करके पैसे नहीं, रिजर्व में सीआरआर तो बनाओगे ना, सब पैसा तो खत्म हो गया। और बोलता है मिनिमम रिजर्व यूज करने को। हम्म, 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 हम्म। कमी कितने की पड़ रही है हमें, ये 634 की, 634 की। मैंने सीआरआर जो यूज किया है, इशू आपने सही निकाला, ये कितना कह रहा था ये कि 3 fully paid up equity share 10 rupees each by way of bonus every 5 equity share held the company desire. आप देखना कितना, 1200 ही है ना इक्विटी शेयर, 120, कैलकुलेट कर लो। हमारे पास पैसा है नहीं वैसे।
सात सौ बीस निकाल रहे इसमें छः सौ बहत्तर ही बोनस बहत्तर।
600।
सी आर आर कौन से साल की है?
नेक्स्ट स्लाइड में कह रहे हैं सीआरआर में, अरे हाँ ये सब सीआरआर में पैसे भी तो आए हैं, ये तो भूल ही गए हम। रुक जाइए रुक जाइए रुक जाइए रुक जाइए रुक जाइए, हम भूल ही गए थे कि हमें बोनस इशू करने के लिए पैसे की जरूरत कितनी है, 720। कितनी जरूरत है? यहां पे सीआरआर कितने हैं हमारे पास, 80, और नेक्स्ट में सीआरआर कितने हैं हमारे पास, 400। तो 80 प्लस 480 तो हमारे पास सीआरआर में बैलेंस ऑलरेडी है, हमारे पास सीआरआर में 480 और है, तो टोटल पैसा कितना हो गया? ये हो गया हमारे पास 560। और सिक्योरिटी प्रीमियम में कितना पैसा है? 180, 560, 740। ये सारा का सारा रिजर्व में चला जाएगा। तो बस बोनस शेयर इशू करना है। ऑलरेडी हमारे पास सीआरआर में पैसा पड़ा हुआ है अवेलेबल फंड, अगर हम इसका इस्तेमाल करें। लेकिन यहाँ पे एक सिचुएशन हो सकता है later the company issue fully, इसका काम करने के बाद तो बोनस इशू कर दो। टेन ईयर के अंदर दो तरीके से सॉल्यूशन बन सकता है, मैं टेन ईयर का भी दिखा दूंगा। हमारे पास सीआरआर में कितना बैलेंस था सर? 400 और प्लस में पीछे कितना था 40, और उसमें कितना था हमारा आ, कितना है कितना है कितना है कितना है कितना 80, 80 है ना, यानी सर 520, हमें चाहिए 720, सिक्योरिटी प्रीमियम निकाल लो और 720 चाहिए, 520 आए हैं, 720 चाहिए। 720 के लिए हम क्या कर सकते हैं सर? 720 के लिए हम निकाल लेते हैं, हम क्या निकाल लेते हैं, क्या निकाल लेते हैं 720 के लिए,
सी आर
कैसे?
सर
80 प्लस में 480, अच्छा 560, मैंने गलत टोटल कर लिया, ये 560 है। टू बोनस इशू कितना चाहिए? 720। अब हमें 560 माइनस 720, तो आप 160 रुपए की और ज़रूरत है। 160 रुपये कहाँ से ले लो आप? सिक्योरिटी प्रीमियम से ले लो, 160 रुपये, 160 रुपये सिक्योरिटी, ये एंट्री हो जाएगा। एक और एंट्री क्या कर दोगे sir? Bonus share to equity share capital, ये एंट्री कर सकते हो। लेकिन अभी भी थोड़ी सी कैलकुलेशन यहाँ गड़बड़ हो गई, मोटा मोटा आपको टेंटेटिव आइडिया लग गया है। थोड़ा क्या कैलकुलेशन उसने बोला था मिनिमम रिजर्व में पैसा रखना है, ठीक है, उसकी कैलकुलेशन मैंने कर रखी है क्योंकि मैं दिखा देता हूं आपको। ये देखिए, आप ध्यान रखिएगा, सवाल तो था ही, मैं यहीं समझा देता हूं पूरा। देखिए सबसे पहले हमें सीआरआर में पैसे गिवन था, सीआरआर 80 यहां बना जो न्यू कैपिटल रिडेम्पशन, और ये 40 टोटल 560 में थे हमारे पास, देखे थे, ठीक है। अब जिसको हम यूज कर लेंगे किस लिए? बोनस के लिए। सिक्योरिटी प्रीमियम में हमारे पास 620 गिवन था, जिसमें से हमने बाय बैक में कितने इस्तेमाल कर लिया 80, जिसमें से हमने प्रेफरेंस शेयर में इस्तेमाल हालांकि हमने नहीं किया लेकिन हम कर सकते थे कितना 320, right of premium on redemption preference share 40 और right of premium redemption of debenture कितने का था? 10, वो लेना मैं भूल गया था, 10। टोटल आपका 170 बच गया कहां पे? सिक्योरिटी प्रीमियम में। बोनस शेयर कितने बन रहे हैं आपके? बोनस शेयर क्योंकि 560 हो गए और 112 कितने होते हैं? 560 112 672, तो 58 न्यू बैलेंस शीट में हमारे पास रिजर्व बच जाएगा। टोटल टू बी शो 672 कैसे हुआ? ये तो 160 होना चाहिए। एक मिनट एक मिनट, अच्छा देखो देखो देखो, एक मिनट एक मिनट, देखो बातों बातों में भूल गए भाई। जब इक्विटी शेयर आपने बाय बैक ही कर लिए तो बचे नहीं ना, यहां कैलकुलेशन एरर आ गया ना। हमारे पास 1200 के थे, 1200 में से तो हमने यहां पे इक्विटी शेयर उड़ा ही दिए, कितने के उड़ा दिए? 80 के। अब करोगे ना 1120 को करोगे ना आप, समझे? 1120 डिवाइडेड बाय पांच इंटू तीन, तो अब आ गया 672। समझ में आ गया क्या करना है आपने? बैलेंस अवेलेबल है पूरा कैलकुलेशन। मैं बस ये कंफ्यूज हो रहा था 672 कहां से आया, तो 672 मैं भी समझा देता हूं यहाँ पे। 672 निकालने के लिए क्या तरीका है? 672 के लिए देखो हमारे पास 1200 इक्विटी शेयर थे, जिसमें से हमने कितने बाय बैक कर लिए थे? बाय बैक कितने करे थे? 40, 80, 8 लाख है ना। 80 के बाय बैक कर लिए तो बचे कितने? 1120। और कहता है हर पांच के बदले कितने देंगे? तीन, जैसे 672 रुपए का हम बोनस शेयर इशू कर देंगे, जो कि मैं जनरल एंट्री में दिखा देता हूं यहीं पे। 672 का बोनस शेयर कर लिया। सीआरआर पहले से 560 का था, सिक्योरिटी प्रीमियम 112 इस्तेमाल कर लिया, बोनस इशू कर दिया 672 रुपए। और हमारे पास अभी भी स्टिल देखा जाए तो पैसे हमारे पास अवेलेबल है अट्ठावन रुपए और सिक्योरिटी प्रीमियम में अवेलेबल है, और बाकी का जी are you are तो सारा का सारा हमारा अवेलेबल बच जाएगा। तो मिनिमम इस तरीके से बोला गया था। तो ये पूरा का पूरा क्वेश्चन था हमारा वन वन में सिर्फ एक पार्ट छोड़ दिया हमने, कौन सा? इसॉप वाला। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। अगली क्लास या कल मैं सवाल नंबर टू काफी बच्चों का आ रहा है। सवाल नंबर टू है किसका? सवाल नंबर टू है फाइनल अकाउंट का स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस, और इसके और में कुछ थ्योरी आया हुआ है वो भी रीड कर लेंगे। और सवाल नंबर थ्री कैश फ्लो, कल मैं रिकॉर्ड करके वीडियो डाल दूंगा कैश फ्लो का भी और इसका भी। और हमने जितने भी क्वेश्चंस आज किए हैं इस टाइप के कुछ कुछ दो दो चार क्वेश्चन ढूंढ के मैं आपको दे दूंगा, जो कि आप क्या कर पाओगे, प्रैक्टिस कर पाओगे। इसके बाद सवाल आपका आ जाएगा रिकंस्ट्रक्शन, वो करा देंगे। चलिए कल करते हैं फिर हम।
डिबेंचर रिडीम की एंट्री नहीं की मैंने, नहीं की, डिबेंचर रिडीम करना था ना, ये डिबेंचर रिडीम नहीं करना था, उसको कैंसिल करना था। ये रहा डिबेंचर रिडीम की एंट्री, रिडीम तो पहले ही हो चुका था, बस उसको कैंसिल कर देना था हमें, तो ये रिडीम की एंट्री है, ठीक है। और ये भी भूल गए, C R R, C R capital reserve में ये भी पैसा तो पड़ा हुआ है हमारे पास, यानी टोटल मिला के चलना होता है जो कि क्वेश्चन है।